हेलो फ्रेंड्स, मैं समिता आपका स्वागत करती हूँ मेरे अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज हम 34 साइज का बोट नेक डिजाइन देखेंगे। देखिए, मेन फैब्रिक लिया है मैंने और ये मेरा अस्तर का फैब्रिक है। सबसे पहले हमें अस्तर के फैब्रिक पर बैक पार्ट का मेजरमेंट लेना है। तो कपड़े का जो खुला भाग है वो बाहर की तरफ करके रखा है मैंने और जो बंद भाग है तो अपनी तरफ करते रखेंगे। कपड़े को हम नीचे से सीधा कर लेंगे। अब तैयार लेंथ मेरी तेरह इंच है तो एक इंच बड़ा कर ली है। बोट नेक के हिसाब से शोल्डर लिया है मैंने सेवन इंच, आर्म होल लिया है मैंने सेवन इंच। स्क्रीन पर दिए हुए मेजरमेंट के अनुसार मैंने बैक पार्ट की कटिंग की है। आप चाहे तो अपना मेजरमेंट ले सकते हैं। अब चेस्ट हमारा थर्टी फोर है तो उसका चौथा आएगा एट पॉइंट फाइव इंच और डेढ़ इंच मार्जिन का। इस चेस्ट की लाइन ड्रॉ कर लेंगे और एक इंच पर हम आर्म होल की गोलाई दे देनी है हल्के हाथों से। अब ये बोट नेक ब्लाउज है तो शोल्डर को हमें हाफ इंच डाउन कर लेना है और तिरछी लाइन ड्रॉ करेंगे। अब वेस्ट हमारा ट्वेंटी सिक्स है तो उसका चौथा आएगा सिक्स पॉइंट फाइव इंच, एक इंच बैक पार्ट की प्लेट्स का और डेढ़ इंच मार्जिन का। इसी तरह से मार्किंग मेरी कंप्लीट हो चुकी है। अब मार्किंग के अकॉर्डिंग हमें कट कर लेना है पूरे बैक पार्ट को। नीचे से भी फैब्रिक को सीधा कर लेंगे और मेन फैब्रिक के साथ कट कर लेंगे। मेन फैब्रिक कट करते वक्त हाफ इंच बढ़ाकर ही कट कर लीजिएगा। अब हम नेक का मेजरमेंट लेंगे। नेक फीट में रख रही हूँ मैं फोर इंच और नेक के ऊपर के नेक की लेंथ रख रही हूँ मैं थ्री पॉइंट फाइव इंच और नीचे से विथ में फोर इंच रखते हुए इससे चौकोन बॉक्स तैयार कर लेंगे और बोट नेक का शेप दे देना है हल्के हाथों से। अब नीचे से लेंथ रख रही हूँ मैं ग्यारह इंच और नीचे से विथ में रख रही हूँ मैं फोर इंच। यहाँ से भी हमें ऐसा चौकोन बॉक्स तैयार कर लेना है और नेक का शेप देंगे। हाँ, एक इंच बाहर की तरफ डॉट लेते हुए ऐसी गोलाई में शेप देना है नीचे की तरफ से और ऊपर ऐसे इसी तरह से नेक की मार्किंग मेरी कंप्लीट हो चुकी है। आप चाहे तो अपने अकॉर्डिंग नेक बना सकते हैं। अब नेक को हम जैसी मार्किंग की है उसी के हिसाब से कट कर लेंगे। अब मेन फैब्रिक पर हमें राइट साइड पर अस्तर का फैब्रिक रखेंगे। आप चाहे तो पेपर पेस्टिंग यूज करते हुए ये नेक बना सकते हैं। मैं बिना पेपर पेस्टिंग से ही बना रही हूँ। नेक को बराबर से बिठा लीजिएगा फैब्रिक को और थोड़ा पिनअप लगाते हुए अच्छी तरह से बिठा लीजिएगा ताकि सिलाई करते वक्त हमारा फैब्रिक इधर उधर ना हिले। और पूरे नेक को हमें एक पैर का मार्जिन रखते हुए स्टिच लगाएंगे। एक पैर का मार्जिन रखते हुए पूरे नेक को हम स्टिच लगा लेंगे। कॉर्नर से बराबर से पलटा लीजिएगा।
इसी तरह से नेक को स्टिच लगा ली है। अब मेन फैब्रिक को कट करेंगे। अस्तर के बराबर से ही मेन फैब्रिक कट कर लेना है। और पूरे नेक को हमें छोटे कट्स लगाएंगे ताकि पलटने में आसानी हो जाए। कॉर्नर से बराबर से कट कर लीजिएगा, सिलाई ना कटे उसका ध्यान रखें। कोई नुकीली चीज़ों से हमें कॉर्नर बाहर की तरफ कर लेने हैं और नेक को हम पलटा लेंगे। इसी तरह से नेक कॉर्नर, दोनों कॉर्नर बाहर की तरफ कर लीजिएगा। नेक को अच्छी तरह से बिठा लीजिएगा। आप चाहे तो आयरन करते हुए अच्छे से बिठा सकते हैं। मैं रफ स्टिच लगा रही हूँ और पूरे नेक को हम रफ स्टिच लगा रहे हैं। देखिए इसी तरह से पूरे नेक को एक रफ स्टिच लगाते हुए अच्छी तरह से बिठा लेंगे। अब मेन फैब्रिक और अस्तर के फैब्रिक को हमें अटैच कर लेना है। अस्तर के बराबर से स्टिच कर लेंगे। हाथ से थोड़ा प्रेस करते जाइएगा और सिलाई करते जाइएगा ताकि अंदर की तरफ करिया खरीच ना रहे, उसका ध्यान रखें। अब जो बाहर की तरफ हमारा मेन फैब्रिक आ रहा है उसको हमें अस्तर के बराबर से ही कट कर लेना है। देखिए बैक पार्ट मेरा कंप्लीट हो चुका है। अब एक इंच का मार्जिन कवर करते हुए बैक पार्ट की प्लेस दे देंगे और कमर पट्टी अटैच कर लेनी है। हाफ इंच का मार्जिन कवर करते हुए कमर पट्टी अटैच कर लेंगे और पूरे कमर पट्टी को छोटे कट्स लगा लेने हैं। पट्टी को पलटाते हुए पट्टी के ऊपर से हम एक स्टिच लगाएंगे और पट्टी को फोल्ड करते हुए कॉर्नर की स्टिच लगाएंगे। देखिए इसी तरह से पट्टी को फोल्ड करते हुए कॉर्नर की स्टिच लगा लेंगे। अब जो बाहर की तरफ फैब्रिक आ रहा है उसको कट कर लेना है। अब पूरे पट्टी को फोल्ड करते हुए क्रॉप स्टिच लगाएंगे। देखिए इसी तरह से हमारा बैक पार्ट रेडी हो चुका है। अब जो हमारा जरी का फैब्रिक है उसकी हमें फ्रिल रेडी कर लेंगे। देखिए इस तरह से फ्रिल रेडी कर लेनी है। हाफ इंच का मार्जिन पर फोल्ड कर ले करते हुए कपड़े को फ्रिल रेडी करेंगे पूरे फैब्रिक की। इसी तरह से पूरे फैब्रिक की हमें फ्रिल रेडी कर लेनी है और उसके ऊपर हम लेस को अटैच कर लेंगे। लेस को अच्छी तरह से बिठाकर अटैच कर लीजिएगा ताकि बाहर की तरफ हमारी फ्रिल ना आए, उसका ध्यान रखें। इसी तरह से फ्रिल रेडी करेंगे। अब मैंने ये साड़ी का फैब्रिक और मेन फैब्रिक का फैब्रिक लिया है और उसके हमें ऐसे समोसे रेडी कर लेने हैं। मेन फैब्रिक के भी ऐसे समोसे रेडी कर लेंगे और उसको बराबर से कट कर लेना है। अब एक के ऊपर एक रखते हुए आमने सामने रखते हुए उसको स्टिच लगाएंगे और हमें नीचे से कट कर लेना है फैब्रिक को बराबर से। इसी तरह से हमने जो स्क्वायर कट करके रखे हैं फैब्रिक के पूरे ऐसे रेडी कर लेने हैं समोसे। देखिए इसी तरह से रेडी करके रखे हैं मैंने। अब पूरे नेक को हम इसको अटैच कर लेंगे।
नेक को अंदर की तरफ रखते हुए पूरे समोसे अटैच कर लेने हैं। बराबर से बिठा लीजिएगा और उसी के हिसाब से पूरे नेक को हम अटैच कर लेंगे। बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमें अटैच कर लेने हैं। पूरे समोसे हमारे एक जैसे ही आने चाहिए, तभी हमारे नेक की फिनिशिंग आएगी। देखिए इसी तरह से पूरे नेक को मैंने समोसे अटैच कर लिए हैं। अब हमने जो फ्रिल रेडी की थी उसको अटैच कर लेना है नीचे की साइड से। बराबर से लेस के ऊपर से अटैच करते हुए लेस अच्छी तरह से बिठाने के लिए लेस के दूसरे कॉर्नर से भी हमें स्टिच लगा लेनी है।
अब हमें पूरे नेक को लेस अटैच करेंगे। देखिए लेस नेक के बराबर से रखते हुए लेस को अटैच कर लेनी है। कॉर्नर से बराबर से फोल्ड कर लीजिएगा लेस को। बराबर नेक के डिजाइन के अकॉर्डिंग हम लेस अटैच करेंगे। यहाँ से फ्रिल के बराबर से हमें लेस को अटैच कर लेना है। बराबर फ्रिल के अंदर की तरफ लेते हुए लेस को अटैच कर लेना है और कॉर्नर से बराबर फिनिशिंग के साथ हम यह लेस को फोल्ड कर लेंगे। देखिए इसी तरह से फिनिशिंग के साथ हम लेस अटैच कर रहे हैं और कॉर्नर को बराबर से फोल्ड कर लेना है। अब लेस को अच्छी तरह से बिठाने के लिए लेस के दूसरे कॉर्नर से भी हमें स्टिच लगा लेनी है, तभी हमारी लेस अच्छे से बैठ जाएगी। देखिए इसी तरह से हमारा ये बैक पार्ट रेडी हो चुका है। अब हमें सेंटर में एक बटन अटैच कर लेनी है। बराबर से बटन को अटैच कर लीजिएगा, पक्का कर लीजिएगा। देखिए मेरा ये बैक पार्ट का डिज़ाइन रेडी हो चुका है। आपको मेरा ये डिज़ाइन कैसा लगा प्लीज़ कमेंट में बताइए। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो लाइक शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।